हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे DIFFERENTIABILITY इंटरवल्स में कैसे चेक करेंगे किसी फंक्शन के लिए। हमारे पास एक फंक्शन होगा और उसके साथ में हमें या तो ओपन इंटरवल गिवन होगा या फिर क्लोज इंटरवल गिवन होगा। इन दोनों इंटरवल्स में हम किसी फंक्शन की DIFFERENTIABILITY चेक करेंगे, उसका प्रोसेस क्या होगा या कौन सा मेथड हम यूज करेंगे जिससे हम इस DIFFERENTIABILITY को चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, ओपन इंटरवल की। जो फर्स्ट केस हम जो लेंगे उसमें हम क्या बात करेंगे कि हमारे पास फंक्शन, फंक्शन हमारे पास क्या है, f x. Function f x is differentiable in open interval a comma b if f x differentiable at every point of open interval a b. अब देखो हमारे पास फंक्शन कौन है, एफ एक्स। इंटरवल क्या है हमारे पास, ए कॉमा बी, ठीक है। ये कौन सा है, ओपन इंटरवल, जिसमें ए इंक्लूड नहीं है और बी भी क्या नहीं है, इंक्लूड नहीं है। और हमें इस फंक्शन की DIFFERENTIABILITY चेक करनी है किसके अंदर, इस ओपन इंटरवल में। तो ये डिफरेंशिएबल कब होगा इस इंटरवल में, जब हमारे पास ये फंक्शन ए और बी के बिटवीन जितने भी पॉइंट्स आएंगे उन सभी पॉइंट्स पे कैसा हो, डिफरेंशिएबल हो। अगर हम ऐसा कर पाए तो हम ये बोलेंगे कि ये जो फंक्शन है एफ एक्स वो इस ओपन इंटरवल में क्या है, डिफरेंशिएबल है, ठीक है। तो यहां पे हम जब बात करते हैं कि ओपन इंटरवल में ए तो इंक्लूड होता ही नहीं है तो फंक्शन की वैल्यू होगी नहीं, और इसके लेफ्ट साइड में भी क्या नहीं है, ग्राफ। तो हमारे पास सिर्फ क्या बचती है, राइट हैंड लिमिट बचती है, इसलिए हम ए को इंक्लूड नहीं करते, क्योंकि कंटिन्यूटी जब चेक होती है DIFFERENTIABILITY से पहले तो हमारे पास लेफ्ट हैंड लिमिट, फंक्शन की वैल्यू और राइट हैंड लिमिट तीनों हमारे पास होने चाहिए, ठीक है। अगर हमारे पास दो भी हैं तो हम ये कह सकते हैं कि लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट दोनों से भी हम चेक कर सकते हैं, ठीक है। बट इसके अंदर फंक्शन की वैल्यू नहीं होने की वजह से, यानी ए इंक्लूड नहीं होने की वजह से ए के ऊपर अपन कंटिन्यूटी चेक ही नहीं कर सकते, और जब ए के ऊपर कंटिन्यूटी चेक नहीं कर सकते तो फिर ए पे हम DIFFERENTIABILITY भी चेक नहीं कर सकते। ऐसे बी के ऊपर, ए और बी के बिटवीन जितने भी पॉइंट्स हैं उन सब पे अपन चेक कर सकते हैं। तो यहां पे इसको समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेंगे। देखो हमारे पास क्या होगा, एक फंक्शन है Example number first, f x is equal to modulus of x, x minus one, और हमें किसके बिटवीन चेक करनी है, माइनस वन और टू के बिटवीन इसकी DIFFERENTIABILITY चेक करनी है, माइनस वन और टू के बिटवीन। तो यहाँ पे देखो मॉडुलस फंक्शन है, सबसे पहले हम किसकी बात करेंगे, इसको मॉडुलस करने की बात करेंगे। तो देखो ये x, ये मॉडुलस के अंदर जो वैल्यू है वो कब जीरो होगी, जीरो पे। ये किस पे होगी, वन पे। तो हमारे पास कितने पॉइंट्स आ गए जिसके ऊपर फंक्शन अपनी डेफिनेशन चेंज करेगा, टू पॉइंट्स आ गए। इंटरवल कितने बनेंगे, एक तो जीरो से कम वैल्यू, एक जीरो और वन के बिटवीन और एक वन से ग्रेटर देन। तो यहां से देखो हम क्या ले लेते हैं, x less than zero, यहां पे zero less than equals to x और लेस देन वन, और यहां पे x greater than and equals to one. ये हमारे पास क्या हो गए, फंक्शंस डेफिनेशन चेंज कर रहे हैं इन इंटरवल्स में। x is less than zero, zero से छोटी वैल्यू पुटअप कर लें अपन, है ना। तो यहां पे नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, तो माइनस एक्स और minus x minus one, zero से वन के बिटवीन ये पॉजिटिव, ये कैसा नेगेटिव, ऐसे ग्रेटर देन रखेंगे तो ये सब पॉजिटिव, ये भी हमारे पास कैसा है, पॉजिटिव आ जाएगा। तो हमारा जो फंक्शन है वो क्या हो जाएगा, f x is equal to, तो यहां पे क्या आएगा, minus x minus x plus one, x is less than zero, और ये x minus x plus one, और ये जीरो लेस देन एक्स और लेस देन वन, और ये कितने हो गए, टू एक्स माइनस वन, ठीक है, और ये x greater and equals to one हो गया। ये हमारे पास फंक्शन क्या हो गया, मॉडुलस हो गया। अब इस फंक्शन को हम क्या लिख लेंगे, यहां पे हमारे पास क्या हो गया, वन माइनस टू एक्स, किसके लिए, x is less than zero के लिए, और ये x, x से कैंसिल वन, किसके लिए, zero less than x equals to x और लेस देन वन, और ये टू एक्स माइनस वन, यहाँ पे x greater and equals to one, ठीक है। तो मॉडुलस करने के बाद हमारा फंक्शन क्या हो गया, ये हो गया। x जब लेस देन होगा जीरो से तब तो ये यूज करेंगे, जीरो से वन के बिटवीन होगा तो वन यूज करेंगे, x greater and equals to one के लिए टू एक्स माइनस से वन यूज करेंगे। अब हमसे क्या पूछा है कि इस इंटरवल में ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, ठीक है ना। तो हमारे पास ओपन इंटरवल में माइनस वन और टू को छोड़ के जितने भी पॉइंट फंक्शन के अंदर है उसके ऊपर अपन क्या चेक करेंगे, DIFFERENTIABILITY चेक करेंगे, ठीक है। किसके ऊपर, x less than zero पे, ठीक है ना, जीरो से वन के बिटवीन भी है, x greater and equal to one भी है। तो यहां पे देखो जीरो मिल रहा है एक तो हमें और एक वन मिल रहा है, किसके बिटवीन, माइनस वन और टू के बिटवीन। अगर ये फंक्शन जीरो और वन के लिए हमारे पास कैसा हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा। तो माइनस वन और टू के बिटवीन क्या हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा। तो सबसे पहले बात किस पे करेंगे, at x is equal to zero पे, किसकी, एल एच डी की, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की। तो हमारे पास क्या होगा, limit h tends to zero, f of zero minus h, तो माइनस एच आ जाएगा, और minus f of zero upon minus h, तो limit h tends to zero, f of minus h, ठीक है ना। तो यहां पे लेफ्ट लिमिट किस में आएगी, इसके अंदर आएगी, तो वन माइनस, यहां पे माइनस एच लिखेंगे तो कितने हो जाएंगे, टू एच हो जाएंगे। एफ जीरो की वैल्यू कितनी है, वन है, और अपॉन में माइनस एच, तो limit h tends to zero, one से वन कैंसिल, एच से एच कैंसिल, तो माइनस टू, तो ये वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू आ गई। किसकी वैल्यू आ गई ये, एल एच डी की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू आ चुकी है यहाँ पे, ठीक है। तो ये हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो एल एच डी कितना हो गया हमारे पास, जीरो पे माइनस टू। एंड अब हम बात किसकी करेंगे, आर एच डी की बात करेंगे, ठीक है। अब आर एच डी में limit h tends to zero, f of h minus f of zero upon h, h tends to zero. F of h किस में आएगा, एक्स ग्रेटर देन है जीरो, तो ये वन हो गया, माइनस फंक्शन की वैल्यू भी इसमें कितनी है, वन, अपॉन ये कितना अपने पास एच, तो one minus one zero, R H D हमारे पास कितना आ गया, जीरो आ गया। L S D minus two, R S D zero, तो ये हमारे पास क्या हो गया, therefore L H D is not equal to R H D, ये दोनों आपस में क्या नहीं है, इक्वल नहीं है। तो इसका मतलब जीरो के ऊपर क्या हो गया, ये कैसा हो गया, डिसकंटिन्यूअस, ठीक है ना। क्या कहेंगे, at x is equal to zero f x is non differentiable. कैसा हो गया, नॉन डिफरेंशिएबल हो गया। एल एस डी और आर एस डी दोनों आपस में इक्वल नहीं है। जब नॉन डिफरेंशिएबल हो गया और ओपन इंटरवल के अंदर हमारी कंडीशन कैसी है कि इस इंटरवल के अंदर फंक्शन कैसा होना चाहिए, एवरी पॉइंट पे कैसा होना चाहिए, डिफरेंशिएबल होना चाहिए। ये तो हमारे इसके बिटवीन जीरो है, उसी के ऊपर नॉन डिफरेंशिएबल हो गया। तो अब हम क्या बोल सकते हैं, therefore f x is non differentiable in x belongs to minus one से टू। इस फंक-, इस इंटरवल के अंदर ये फंक्शन कैसा है, नॉन डिफरेंशिएबल है, ठीक है। तो इस तरीके से ओपन इंटरवल के अंदर अपन ये चेक कर लेते हैं। अब अगर ये इस पे क्या आ जाता, जीरो पे डिफरेंशिएबल आ जाता और वन पे भी क्या आ जाता, डिफरेंशिएबल, तो दोनों पॉइंट पे डिफरेंशिएबल हो गया। जो माइनस वन और टू के बिटवीन है, ऐसा हो जाता तो ये इस इंटरवल में कैसा हो जाता, डिफरेंशिएबल हो जाता। ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या फाइंड कर सकते हैं, डिफरेंशिएबिलिटी फाइंड कर सकते हैं ओपन इंटरवल में। अब हम बात करते हैं सेकंड कंडीशन की कि क्लोज इंटरवल के अंदर जो फंक्शन है वो किस तरीके से हमारे पास क्या होता है, डिफरेंशिएबल होता है। देखो सेकंड केस के अंदर function f x differentiable in close interval a comma b if क्या क्या केसेस हैं, first f x differentiable in x belongs to open interval, यानी हमारा जो फंक्शन है वो ओपन इंटरवल के अंदर कैसा होना चाहिए, डिफरेंशिएबल होना चाहिए। क्या होना चाहिए, डिफरेंशिएबल होना चाहिए। ठीक है, किसके अंदर, ओपन इंटरवल के अंदर। दूसरा एल एच डी, ठीक है ना, और आर एच डी, या फिर कहें आर एच डी, ठीक है ना, वो कैसी होनी चाहिए, फाइनाइट होनी चाहिए। यानी लिमिट होनी, जब आप यूज करोगे आर एच डी का फॉर्मूला, उसकी वैल्यू फाइंड करोगे तो वो कैसी आनी चाहिए, फाइनाइट। और एल एच डी वो भी हमारे पास क्या आनी चाहिए, फाइनाइट आनी चाहिए। ठीक है, अगर ये हमारे पास कैसी है, फाइनाइट है, आर एच डी भी और एल एच डी। लेकिन यहां पे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूं कि ये जरूरी नहीं है क्या कि ये दोनों आपस में इक्वल ही हो। क्या बात बता रहा हूं कि ये जरूरी नहीं है कि एल एच डी और आर एच डी दोनों पे आप, दोनों आपस में क्या हो, इक्वल हो। सिर्फ कैसी हो, फाइनाइट हो, तो फिर हम बता सकते हैं कि इस एवरी पॉइंट के अंदर तो इसमें क्या हो जाए, डिफरेंशिएबल हो जाए। आर एच डी कैसी आ जाए, फाइनाइट, एल एच डी कैसी आ जाए, फाइनाइट। तो हम कहेंगे तो ये फंक्शन क्या सा हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा। कौन से इंटरवल में, close interval a comma b के अंदर कैसा हो जाएगा, डिफरेंशिएबल हो जाएगा हमारे पास। ओके, तो ये हमें ध्यान रखना है, तीन वैल्यू हमें क्या करनी है, फाइंड करनी है। अब देखो क्वेश्चन ले लेते हैं। हमारे पास जो क्वेश्चन है वो क्या है, f x is equal to x minus two, two into x minus three, और हमें चेक किसके लिए करना है, वन कॉमा थ्री के लिए चेक करना है। क्लोज इंटरवल है, x belongs to one comma three. इसके ऊपर हमें क्या करना है, इसको चेक करना है कि ये डिफरेंशिएबल है या नहीं। तो सबसे पहला काम हमें पता है कि हमें इसको क्या करना है, मॉडलेस करना है। तो ये किसके ऊपर, आपको पता लग रहा है एक्स माइनस टू है तो टू के ऊपर, तो यहां पे कितना आ जाएगा, टू X is less than two, एक इंटरवल तो ये बन गया, ठीक है ना। क्या हो गया, x is less than two, एक two less than equals to x और लेस देन थ्री, और इस ये थ्री के ऊपर जीरो है और ये x greater and equals to three के ऊपर। अब हम बात क्या करेंगे कि अगर टू से छोटी वैल्यू है तो ये माइनस का, ये भी माइनस का, तो x minus two और ये x minus three negative. Two से थ्री के बिटवीन तो टू से बड़ी वैल्यू पे ये तो कैसा आ जाएगा पॉजिटिव, और ये कैसा आ जाएगा नेगेटिव। और थ्री से बड़ी वैल्यू देखो ये भी positive, three minus two, three भी रखेंगे तो, तो ये पॉजिटिव और ये हमारे पास पॉजिटिव, तो x minus two और ये कितने हो जाएंगे two into x minus three. तो हमारा जो फंक्शन बनने वाला है वो हमारे पास क्या बनने वाला है, देखो x minus two minus के टू एक्स प्लस सिक्स, किसके लिए, x less than two के लिए। ये कितना बनेगा x minus two minus two x, ये दोनों कैसे, ये माइनस के, ठीक है ना, तो ये किसका हो जाएगा प्लस का, क्योंकि नेगेटिव है ना एक्स लेस देन इसके लिए, तो ये प्लस है सिक्स और ये किसमें two less than equals to x और लेस देन थ्री। यहाँ पे क्या हो जाएगा x minus two plus two x minus six और ये x greater and equals to three, ठीक है। तो ये हमने क्या कर लिया, इसको मॉडलेस कर लिया। अब ये जो वैल्यू बन रही है ये हमारे पास कैसी बन रही है, देखें ये हमारे पास कितना हो गया, ये नेगेटिव ये भी नेगेटिव, तो माइनस के थ्री एक्स और ये एट, तो एट माइनस थ्री एक्स। इसमें देखेंगे आप तो हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, ये प्लस का और ये माइनस का, माइनस के एक्स, और ये कितने बच गए फोर, तो फोर माइनस एक्स, ये कितने हो गए थ्री एक्स माइनस एट। तो ये हमारे पास फंक्शन कैसा हो गया, मॉडलेस। अब हमें बात किस पे करनी है, हमें किसके ऊपर, वन के ऊपर क्या फाइंड करना है, आर एस डी फाइंड करनी है, क्योंकि इसके अंदर वन का है, x is less than two के लिए ये, ठीक है ना। तो यहां पे at x is equal to one पे क्या बात करेंगे, आर एच डी बात करेंगे, किसकी, आर एच डी की, limit h tends to zero. तो हमारे पास क्या आएगा, f of one minus h, one plus h और एफ ऑफ वन और ये माइनस एच, तो ये क्या हो जाएगा आर एच डी में प्लस हो जाएगा, क्योंकि वन के उस साइड ही ग्राफ है, ठीक है। अब वन किस में मिलेगा, x less than to में मिलेगा, यानी इसी में मिलेंगे फंक्शन की वैल्यू भी और ये भी। तो हमारे पास क्या आएगा, limit h tends to zero, इसमें रख देंगे एट इंटू माइनस थ्री, वन प्लस एच, और वन रखेंगे तो कितना आ जाएगा, eight minus three upon h. तो limit h tends to zero, तो कितना हो गया, एट माइनस थ्री और माइनस के थ्री एच और ये माइनस के फाइव अपॉन एच। तो क्या हो गया हमारे पास, eight minus three five, five से फाइव कैंसिल, एच से एच माइनस थ्री। तो मैंने क्या कहा था कि आर एच डी हमारे पास कैसी होनी चाहिए, फाइनाइट। ओके, कैसी है, फाइनाइट है, क्योंकि वैल्यू कितनी आ गई, माइनस थ्री। तो आर एच डी किसके ऊपर, x is equal to one पे। किसकी बात कर रहा हूं मैं, आर एच डी, ठीक है ना, माइनस थ्री यानी फाइनाइट है at x is equal to one पे। पहला केस हमारा सोल्व हो गया। अब हम बात करेंगे किसके ऊपर, एल एच डी की। तो यहां से देखो एल एच डी किस पे मिलेगी, थ्री के ऊपर, ठीक है ना, किसके ऊपर मिलेगी, थ्री के ऊपर। तो ये तो पॉइंट इंक्लूड है, तो थ्री के ऊपर तो अपन कंप्लीटली चेक कर लेंगे। तो अब हम इसके किसके ऊपर बात करेंगे, टू पे, ठीक है ना, किसके ऊपर बात करेंगे, टू पे। तो यहां से आप देखो x is equal to two पे सबसे पहले बात किसकी करेंगे, एल एच डी की। तो limit h tends to zero f of two minus h minus f of two upon कितना जाएगा, माइनस एच, ठीक है। तो limit h tends to zero किसमें रखेंगे, देखो टू में, एक्स लेस देन है ना, इसके अंदर आएगा eight minus three into two minus h, और एफ ऑफ टू इसके अंदर आएगा four minus two upon minus h. तो limit h tends to zero eight minus six plus three h minus two upon कितना, माइनस एच। अब देखो एट माइनस सिक्स किसका, टू बच गया प्लस का, और ये माइनस का टू, तो ये इससे कैंसिल, एच से एच कैंसिल हो गया तो माइनस थ्री आ गई। Limit h tends to zero minus three, तो वैल्यू कितनी आ गई, माइनस थ्री। तो एल एच डी कितनी आ गई, किसके ऊपर, टू के ऊपर माइनस थ्री आ गई। तो ये अपन यहां पे क्या ले लेंगे, माइनस थ्री, ठीक है। अब हम बात करेंगे किसकी, एंड आर एच डी की। किसकी बात करेंगे, आर एच डी की। किसके ऊपर, टू पे ही। तो limit h tends to zero f of two plus h minus f of two upon h. तो यहां पे आप देखें कि x हमारे पास क्या है, ग्रेटर देन है किससे, टू से। तो इसमें आएगा limit h tends to zero, तो क्या हो गया, four two plus h minus two, किसमें, इसी में रखना है, तो four minus two upon h. तो limit h tends to zero, तो ये कितना हो गया, फोर माइनस टू।
और माइनस के टू एच और माइनस के टू अपॉन एच। देखो four minus two, two, two से टू कैंसिल, एच से एच, तो ये वैल्यू कितनी आ गई, limit h tends to zero, तो ये कितना आ गया माइनस टू, तो वैल्यू कितनी आ गई माइनस टू, ठीक है। तो जब ये हमारे पास कितनी आ गई माइनस टू, कौन आ गई आर एच डी, तो ये माइनस टू, तो therefore at x is equal to two L H D is equal to R H D, है ही नहीं, क्या है not equals है, तो L H D not equals to R H D, तो therefore f x is non differentiable in x belongs to 1 से और 3 के बिटवीन, क्योंकि 1 से और 3 के बिटवीन कौन आता है, 2 आता है, और 2 पे कैसा है, डिफरेंशिएबल ही नहीं है, क्या नहीं है, डिफरेंशिएबल नहीं है, तो हम कैसे कह सकते हैं कि इस इंटरवल के अंदर ये क्या आएगा, डिफरेंशिएबल। अब बात करते हैं कि ये अगर किसकी एल एच डी और आर एच डी इक्वल हो जाती तो ये किस पे डिफरेंशिएबल हो जाता, 2 पे। फिर हम बात किसकी करते, 3 पे बात करते, और जब 3 पे बात करते तो अगर एल एच डी और आर एच डी 3 के ऊपर क्या हो जाती, इक्वल हो जाती, तो फिर हमारे पास क्या होता, फंक्शन इस इंटरवल में क्या हो जाता, डिफरेंशिएबल हो जाता। तो इस तरीके से हम फंक्शन की क्या फाइंड करेंगे, डिफरेंशिएबिलिटी फाइंड करेंगे। ओके, अब देखो हमारा जो थर्ड पॉइंट है इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है, if f x is differentiable at x is equal to a, then modulus of fx, modulus of fx is differentiable at x is equals to a if f dash x is equals to 0। अगर हमारे पास एक फंक्शन है एफ एक्स, वो किसी पॉइंट ए पे कैसा है, डिफरेंशिएबल है। अब हम उस मॉडुलस की क्या बात करेंगे, उस फंक्शन के मॉडुलस की डिफरेंशिएबिलिटी की बात करेंगे उसी पॉइंट के ऊपर। तो आप देखेंगे कि जो एफ डैश एक्स वो किसके ऊपर, ए पॉइंट के ऊपर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए, जीरो। अगर उसकी वैल्यू कैसी आ गई, जीरो आ गई, तो फिर हम क्या कह सकते हैं कि वो फंक्शन उस पॉइंट पे कैसा है, डिफरेंशिएबल। कौन, मॉडुलस ऑफ एफ एक्स, ठीक है ना। And second, F modulus of f x is non differentiable at x is equal to a if f dash a is not equal to zero. अगर वो किसके ऊपर, ए के ऊपर उसका differentiation not equal to zero आ जाए, यानी जीरो नहीं आए वैल्यू, तो ये जो फंक्शन है मॉडुलस ऑफ एफ एक्स वो क्या होगा, नॉन डिफरेंशिएबल होगा। सीधा सा कॉन्सेप्ट है, कई बार क्वेश्चन हम डायरेक्ट बता सकते हैं इससे कि हमारे पास एक एफ एक्स फंक्शन है, वो ए पे कैसा है, डिफरेंशिएबल है। अब हमें उसका मॉडुलस फंक्शन कर दिया, अब उस मॉडुलस को बताना है कि ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, तो हम क्या करेंगे, उस एफ एक्स को ले लेंगे, उसका डिफरेंशिएशन कर देंगे और उस पॉइंट को उसमें पुटअप कर देंगे डिफरेंशिएशन में। अगर वो वैल्यू जीरो देता है तो डिफरेंशिएबल कहेंगे, अगर वो वैल्यू जीरो नहीं देता है तो नॉन डिफरेंशिएबल उस फंक्शन को हम कहेंगे। अब बात ऐसी आती है, क्या हमें पॉइंट साथ में मिलेगा फंक्शन का? ठीक है, कई बार मिलेगा कई बार नहीं मिलेगा। तो मैं बता देता हूं, जब मॉडुलस ऑफ एफ एक्स को आपसे पूछा जाए कि डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, तो आप क्या कर दें, ये जो वैल्यू है ना फंक्शन को, वो उसको किसके इक्वल रख देंगे, जीरो के इक्वल। किसके इक्वल रख देंगे, जीरो के इक्वल रख देंगे। और यहां से किसकी वैल्यू फाइंड कर लेंगे, किसकी, एक्स की। वो वैल्यू वन भी हो सकती है, टू भी हो सकती है, समझ रहे हो, मोर देन वन हो सकती है, यानी कोई वैल्यू। तो इन वैल्यूज को हम क्या मान रहे हैं, फर्स्ट वैल्यू को a one, a two and so on, और भी वैल्यू हो सकती है, या फिर वन ही वैल्यू लीनियर फंक्शन हो तो ठीक है, तो एक्स की वैल्यू आ जाएंगी। क्या करेंगे, अगर डायरेक्ट हमसे पूछा जाता है ये मॉडुलस फंक्शन है, ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, तो आप अंदर वाले फंक्शन को किसके इक्वल कर दें, जीरो के, वहां से एक्स की वैल्यू आ जाएंगी। फिर फंक्शन को क्या कर देंगे, डिफरेंशिएशन कर देंगे। डिफरेंशिएशन में क्या पुटअप करेंगे, जो वैल्यूज आई है ना एक्स की, वो अगर वो वैल्यू रखने से फंक्शन जीरो हो जाता है तो इसका मतलब हमारा जो फंक्शन है मॉडुलस ऑफ एफ एक्स वो कैसा रहेगा, डिफरेंशिएबल। अगर जीरो नहीं आता है तो नॉन डिफरेंशिएबल। तो ये प्रोसेस हमें क्या करना है, फॉलो करना है। अब कुछ एग्जाम्पल लेते हैं हम और उससे पता करते हैं।
ठीक है। तो देखो एग्जाम्पल ले रहे हैं अपन थर्ड, उसमें छोटे छोटे एग्जाम्पल है, जैसे f x is equal to हमें क्या दे दिया, मोड एक्स क्यूब। सेकंड है जैसे f x is equal to हमारे पास कैसा है, mod log e base x है, ठीक है। थर्ड की बात करें तो f x is equal to mod sine x है। इन क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले बात करेंगे फर्स्ट की। तो मैंने क्या कहा था, मॉडुलस के अंदर जो वैल्यू है उसको हम क्या करेंगे, जीरो के इक्वल पुटअप कर लेंगे। तो यहां से दोनों तरफ क्यूब रूट करेंगे तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो पॉइंट मिल गया। अब हमारे पास एफ एक्स क्या है, एक्स क्यूब, जो अंदर है उसको ले रहे हैं अपन, है ना। तो इसको अपन क्या कर लेते हैं, जो अंदर एफ एक्स मान रहे थे ना अपन, इन फंक्शंस को आप क्या ले लो, जी एक्स ले लो, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां पे हमारे पास एफ एक्स क्या है, एक्स क्यूब है। अब हम क्या करेंगे, एफ डैश एक्स करेंगे, डिफरेंशिएशन करेंगे, सिंपल डिफरेंशिएशन है, ठीक है ना। एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब हम ये पॉइंट पुटअप करेंगे एफ डैश जीरो, तो यहां पे देखो जीरो रखते ही थ्री इंटू जीरो, तो एफ डैश जीरो की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ गई। तो ये फंक्शन कैसा है, देयरफॉर कौन सा function, g x is differentiable at x is equal to zero. ये फंक्शन कैसा है, डिफरेंशिएबल फंक्शन, ठीक है ना, क्योंकि इस पॉइंट पे इसकी वैल्यू कैसी आ गई, जीरो आ गई। अब मैं इसको ग्राफ से भी बता देता हूं आपको। देखें हमारे पास आपको पता है एक्स क्यूब का ग्राफ ये होता है, ठीक है ना। अब हम क्या ले लेंगे, मॉडुलस। तो देखो y की वैल्यू ये सारी की सारी कैसी है, पॉजिटिव है, ठीक है ना, पॉजिटिव। अब ये वैल्यू कैसी है y की, नेगेटिव है। अब मॉडुलस यूज करेंगे, ये किसका ग्राफ है, एक्स क्यूब का। अब मॉडुलस यूज करेंगे तो y की नेगेटिव वैल्यूज क्या हो जाएंगी, प्लस की हो जाएंगी, ठीक है ना, किसकी हो जाएंगी, प्लस की हो जाएंगी। तो ये ग्राफ कहां चला गया, ऊपर चला गया। तो अब आप देख रहे हैं कि जीरो के ऊपर, अब यहां से देखो ये पूरा कंटिन्यूअस है, ठीक है, और ये हमारे पास क्या हो गया, कंटिन्यूअस फंक्शन हो गया। अब जीरो पे कैसा है, कोई कॉर्नर भी नहीं बन रहा है यहाँ पे, ठीक है ना, पूरा ऐसे जुड़ जाएगा, पैराबोला बन जाएगा एक तरीके से, ठीक है ना। तो ये हमारे पास क्या हो गया, फंक्शन डिफरेंशिएबल हो गया। या फिर हम किससे चेक करेंगे, प्रोसेस से चेक करेंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम ये बता सकते हैं। अब ऐसा ही क्वेश्चन कौन सा है, दूसरे वाला, क्या बात करेंगे इसमें कि ये हमारे पास कैसा है, जी एक्स फंक्शन है, तो अंदर क्या है, एफ एक्स। तो सेकंड वाले में क्या करेंगे, f x is equal to हमारे पास क्या है, लॉग ई बेस एक्स। इसको किसके इक्वल रखेंगे, जीरो के, f x is equal to zero. तो हमारे पास क्या हो गया, log e base x is equal to zero.
तो x is equal to कितना हो गया, e to the power zero, क्योंकि e की पावर ये क्या बन जाएगा, जीरो। x की वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई। e to the power zero कितना होता है, वन होता है। तो अब हमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है, किसका, इसका। तो log x का one upon x, f dash one रखेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, वन अपॉन वन, यानी एफ डैश वन की वैल्यू कितनी आ रही है, वन। तो f dash one is not equal to zero. Therefore जो जी एक्स फंक्शन है, जी एक्स इज नॉट या non differentiable at x is equal to one. One के ऊपर कैसा नहीं है, डिफरेंशिएबल फंक्शन नहीं है। कौन से वाला, मॉडुलस वाला। ठीक है, इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इस मॉडुलस की कंडीशन से बता सकते हैं कि ये फंक्शन हमारे पास डिफरेंशिएबल है या नॉन डिफरेंशिएबल है। ठीक है, अब इसको ग्राफिक, ग्राफ से भी समझ लेते हैं। हमें क्या पता है कि ये हमारे पास क्या है, एक्स एक्सिस, और ये हमारे पास क्या है, वाई एक्सिस। किसका ग्राफ है ये, लॉग एक्स का। ये पॉइंट क्या होता है, वन होता है। ठीक है, अब वन से ऊपर जो ग्राफ है इसमें वैल्यू किसकी है, पॉजिटिव वैल्यूज है, और नीचे इसमें कैसी वैल्यू है, नेगेटिव वाई की। अब मॉडुलस लग जाता है तो हमें क्या लेनी है, पॉजिटिव वैल्यूज लेनी है। तो ये हमारे पास हटके कहाँ चला गया, ऊपर। अब आप देखो ये ग्राफ और ये ग्राफ क्या बना रहे हैं, कॉर्नर बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, एक कॉर्नर बना रहे हैं। अब जहां पे कॉर्नर बन जाता है ग्राफ के बिटवीन, वहां पे फंक्शन कैसा नहीं होता, डिफरेंशिएबल नहीं होता है। तो ये फंक्शन हमारे पास कैसा है, नॉन डिफरेंशिएबल है। किसके ऊपर, वन के ऊपर। तो हमने ग्राफ से भी पता कर लिया, जो कंडीशन थी डिफरेंशिएशन से उससे भी पता कर लिया। ठीक है ना। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, फंक्शन को पता कर सकते हैं कि डिफरेंशिएबल है कि नहीं। अब बात करते हैं तीसरे वाले पॉइंट की। ठीक है, तो थर्ड के अंदर हमारे पास क्या है, अब आप देखो f x is equal to कितना है, साइन एक्स। ठीक है, तो यहां से हमें एफ एक्स को किसके इक्वल लेना है, जीरो के equal. Sine x is equal to कितना हो गया, जीरो। अब हमें पता है sine theta is equal to zero होता है, तो वैल्यूज कहां कहां जीरो होती हैं एक्स की, एन पाई पे जीरो होती है, यानी जीरो पे, फिर पाई पे, फिर टू पाई पे, थ्री पाई पे। ठीक है ना। तो ये n belongs to I integers, इन सभी वैल्यूज के ऊपर। ठीक है, तो x की वैल्यू आ गई। अब हमें क्या करना है, f dash x, sine x का क्या होता है, कोस एक्स होता है। अब हम क्या रखेंगे, एफ डैश एक्स की जगह एन पाई तो क्या हो गया? कोस एन पाई, ठीक है ना, और एन बिलोंग्स टू आई। अब पता है एन आई इंटीजर है, इंटीजर वन रख दे इसमें, किसके अंदर? कोस एन पाई में, तो कोस पाई हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? वन रखते ही कोस पाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी? माइनस वन। तो एन पाई के मल्टीपल में कोस की वैल्यू कभी जीरो नहीं होती है। क्या नहीं होती? जीरो नहीं होती है। इसका मतलब नॉट इक्वल्स टू जीरो, ये जीरो नहीं है। तो therefore g x is non differentiable at x is equal to n pi. किसके ऊपर? एन पाई पे। ये फंक्शन कैसा है? नॉन डिफरेंशिएबल है, क्योंकि अगर हम कोस पाई लेंगे तो माइनस वन आएगा, तो वो तो जीरो नहीं होता है। टू पाई लेंगे तो भी वही केस है, थ्री पाई लेंगे तो भी वही केस है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं। अब इसका भी हम क्या बना लेते हैं, ग्राफ बना लेते हैं। साइन एक्स का ग्राफ हमें पता है क्या होता है, ये देखो हमारे पास ये ग्राफ होता है साइन एक्स का, किसके बिटवीन होता है? वन एंड माइनस वन के बिटवीन। ये कितना होता है? पाई बाई टू। ये कितना है? पाई। ये कितना है? थ्री पाई बाई टू। ये कितना है? टू पाई। ये हमारे पास माइनस पाई बाई टू, ये हमारे पास माइनस पाई, ये minus three pi by two, और ये कितना है? माइनस टू। ये ग्राफ हो गया किसका? साइन एक्स का। अब देखो एक्स एक्सिस से ऊपर जो वैल्यूज हैं, ये वाली और ये वाली, ये तो है प्लस की। जब इसके ऊपर मोड लगा देंगे हम, क्या लगा देंगे? मॉडुलस लगा देंगे, तो हमारे पास क्या आने वाला है? ये नेगेटिव वैल्यूज जो नीचे हैं ये ऊपर चली जाएंगी, तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ग्राफ, और ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। तो यहां पे ये क्या हो जाएगा? ऊपर शिफ्ट हो जाएगा ग्राफ। तो अब आप क्या देख रहे हैं कि यहां पे देखो ये कॉर्नर बन रहा है, ये कॉर्नर बन रहा है, ये भी क्या बन रहा है? कॉर्नर बन रहा है। तो यहाँ पे कितना है? जीरो, यहाँ पे कितना है? पाई, फिर कितना है? टू पाई, फिर इधर माइनस पाई। तो किसके ऊपर? X is equal to n pi, n belongs to I के लिए फंक्शन कैसा है? नॉन डिफरेंशिएबल। तो इस तरीके से हम क्या चेक कर सकते हैं, इन फंक्शंस की DIFFERENTIABILITY चेक कर सकते हैं मॉडुलस फंक्शन की, किससे? डिफरेंशिएशन से। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारे पास कुछ कॉन्सेप्ट से इंटरवल्स में कैसे चेक करेंगे और मॉडुलस के अंदर किस तरीके से चेक करेंगे, ये कंडीशन यूज करते हुए आप क्वेश्चंस की DIFFERENTIABILITY चेक कर सकते हैं। ओके।